जय हिंद दोस्तों, Career Point के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं टॉप हंड्रेड क्वेश्चन संविधान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में बार बार ये क्वेश्चन रिपीट हुए दोस्तों, आज की जो वीडियो बहुत ही जबरदस्त रहने वाली है ऑल इंडिया एग्जाम के लिए, चाहे आप किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं, आज का जो वीडियो है वो आपके लिए बहुत ही जबरदस्त है। अगर आप लोग पहली बार Career Point पर आए फ्रेंड, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, जिससे कि आपको सभी क्लासों का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें अपने सभी फ्रेंड्स में, और प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। अगर फ्रेंड्स आपने अभी तक हमारे telegram चैनल को ज्वाइन किया, telegram का लिंक वीडियो के नीचे दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, तो आप लोग telegram चैनल को ज्वाइन कर लेंगे। और आज का पहला क्वेश्चन है, संविधान सभा में भारत के संविधान को कब स्वीकृत किया गया था? संविधान सभा ने भारत के संविधान को कब स्वीकृत किया था? तो याद रखना 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में स्वीकृत किया था। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। अगर आपसे पूछ लिया जाए भारत का संविधान कब लागू हुआ था, तो याद रखना 26 जनवरी 1950 में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान सभा के प्रथम स्थायी अध्यक्ष कौन थे? भारतीय संविधान सभा के प्रथम स्थायी अध्यक्ष थे doctor Sachchidanand Sinha. Option number A इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, संविधान के किस भाग में मूल अधिकार का उल्लेख मिलता है? फ्रेंड्स, भाग तीन में मूल अधिकार का उल्लेख किया गया है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा भाग तीन में। नेक्स्ट है, सूचना का अधिकार किस राज्य में लागू नहीं होता है? देखिए दोस्तों, पहले जम्मू कश्मीर में लागू नहीं होता था, लेकिन जम्मू कश्मीर में 370 धारा को हटाकर उसको केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। ठीक है, मेघालय, दिल्ली, अरुणाचल प्रदेश, इन सभी में लागू होता है, लेकिन जम्मू कश्मीर में नहीं होता था। यह आप लोग याद रखना, लेकिन आप आपसे क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मौलिक अधिकारों में संशोधन करने में कौन सक्षम है? मौलिक अधिकारों में संशोधन करने में संसद सक्षम है। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा संसद। आप सभी फ्रेंड्स से याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने वर्षों तक लगातार बाहर रहने पर नागरिकता समाप्त हो जाती है? तो फ्रेंड्स याद रखना सात वर्ष तक है लगातार बाहर रहने पर नागरिकता देश की खत्म हो जाती है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। कोई विदेशी, अगर आपसे पूछ लिया जाए कोई विदेशी यहाँ की भारत देश की नागरिकता का कैसे ले सकता है? अगर वह लगातार दस वर्ष तक भारत में रहता है तो वह भारत देश की नागरिकता के लिए आवेदन कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राज्यों का भाषाई आधार पर पुनर्गठन किस वर्ष किया गया? भारतीय राज्यों का भाषाई आधार पर पुनर्गठन 1956 में किया गया। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा 1956 में भाषाई आधार पर भाषा राज्यों का, भारतीय राज्यों का पुनर्गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया है? फ्रेंड्स, संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान के संशोधन प्रक्रिया का उल्लेख है? फ्रेंड्स, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान के संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ।
नेक्स्ट है, किसी कैदी को न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करवाने के लिए किस रिट की आवश्यकता होती है? फ्रेंड्स किसकी होती है? तो याद रखना बंदी प्रत्यक्षीकरण की। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा बंदी प्रत्यक्षीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वर्तमान समय में भारतीय संविधान के अंतर्गत संपत्ति अधिकार है एक। संपत्ति का अधिकार क्या है दोस्तों? के वैधानिक अधिकार। याद रखना संपत्ति का अधिकार क्या है कि वैधानिक अधिकार है। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, छह वर्ष की आयु से चौदह वर्ष की आयु के सभी बच्चों का शिक्षक अधिकार है। फ्रेंड्स राइट आंसर क्या होगा? मूल अधिकार। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा मूल अधिकार है, शिक्षा का अधिकार। आप लोग फ्रेंड्स याद रखना। नेक्स्ट है, नीति निर्देशक तत्व का महत्व किसके लिए है? तो दोस्तों याद रखना राज्य के लिए। नीति निर्देशक तत्व का महत्व राज्य के लिए है। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में समान नागरिकता संहिता लागू है? फ्रेंड्स याद रखना गोवा राज्य में, ठीक है ना, समान नागरिक संहिता गोवा राज्य में लागू है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा गोवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में से किस अनुच्छेद का संबंध अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की संवर्धन से है? तो फ्रेंड्स याद रखना अनुच्छेद इक्यावन के, ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद इक्यावन इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, संविधान में कल्याणकारी राज्य का आदेश किया दिया जाता है। तो फ्रेंड्स नीति निर्देशक तत्व में ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। नीति निर्देशक तत्व में संविधान में कल्याणकारी राज्य का आदेश दिया जाता है, आप लोग याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट, देखिए संसद को भंग करने का लिए सक्षम कौन है? तो संसद को भंग करने के लिए सक्षम है राष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारत के पार्लियामेंट का उद्घाटन कब हुआ था? भारत की पार्लियामेंट का उद्घाटन उन्नीस सौ सत्ताईस में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा 1927 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति पद्धति में समस्त कार्यपालिका की शक्तियां किसमें निहित होती हैं? फ्रेंड्स किसमें होती हैं? राष्ट्रपति में। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा राष्ट्रपति पद्धति में समस्त कार्यपालिका की शक्तियां राष्ट्रपति में निहित होती हैं। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति पद के चुनाव के संबंधी विवाद को किसने निर्देशित किया जाता है? तो फ्रेंड्स उच्चतम न्यायालय। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर यहाँ पर उच्चतम न्यायालय आएगा फ्रेंड्स, तो याद रखना ऑप्शन नंबर डी उच्चतम न्यायालय। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति का रिक्त स्थान कितने दिन में भर लिया जाना चाहिए? राष्ट्रपति का रिक्त स्थान छह माह में भर लेना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा सिक्स मंथ। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति को लोकसभा में दो सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार है। तो दोस्तों एंग्लो इंडियन को। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा एंग्लो इंडियन। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है फ्रेंड्स, भारत में राष्ट्रपति राज्यसभा के कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? फ्रेंड्स, भारत में राष्ट्रपति राज्यसभा के 12 सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा 12। नेक्स्ट है, अगर फ्रेंड्स आपने अभी तक लाइक नहीं किया, लाइक और शेयर करते रहेंगे। नेक्स्ट है, भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था। किसके द्वारा किया गया था फ्रेंड्स? संविधान सभा के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा संविधान सभा के द्वारा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता है? फ्रेंड्स कौन नहीं लेता है? तो याद रखना विधान परिषद राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता है। राज्यसभा, लोकसभा और विधानसभा लेती है, लेकिन विधान परिषद नहीं लेती है। ऑप्शन नंबर सी क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, लोकसभा का उम्मीदवार होने के लिए अल्पतम उम्र क्या है? लोकसभा का उम्मीदवार होने के लिए कम से कम आयु सीमा क्या है? 25 वर्ष। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा 25 वर्ष। नेक्स्ट है, योजना आयोग का प्रतिस्थापन किससे हुआ है? फ्रेंड्स किससे हुआ है? तो याद रखना नीति आयोग से हुआ है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा नीति आयोग। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहां पर है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहां पर है? तो याद रखना वाशिंगटन में। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा वाशिंगटन। नेक्स्ट है, यूएनडीपी का पूरा नाम क्या है? यूएनडीपी का पूरा नाम है United Nations Development Programme. Option number B इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा United Nation Development Programme. Next है, महारानी विक्टोरिया को भारत की सम्राज्ञी कब नियुक्त किया गया? फ्रेंड्स अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में महारानी विक्टोरिया को भारत की सम्राज्ञी घोषित किया गया। Option number C right answer होगा अठारह सौ अट्ठावन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा लिखित एवं सर्वाधिक व्यापक संविधान किस देश का है? किस देश का है? भारत देश का संविधान सबसे बड़ा लिखित एवं सर्वाधिक व्यापक संविधान है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा भारत। आप सभी फ्रेंड्स से याद रखना। नेक्स्ट है, संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत है। संविधान के अनुच्छेद प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत क्या है? राज्यों का यूनियन। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा राज्यों का यूनियन। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार से होता है? राष्ट्रपति का निर्वाचन दोस्तों अप्रत्यक्ष रूप से होता है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा अप्रत्यक्ष रूप से। नेक्स्ट है, संसद में शामिल नहीं है। संसद में शामिल नहीं है कौन? मुख्य निर्वाचन आयुक्त। राज्यसभा निर्वाचित शामिल है, भारतीय राष्ट्रपति शामिल है, लोकसभा भी संसद में शामिल है, लेकिन मुख्य निर्वाचन आयुक्त संसद में शामिल नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, युद्ध की घोषणा या शांति का फैसला करने में कानूनी रूप में सक्षम है कौन है? तो दोस्तों याद रखना, युद्ध की घोषणा या शांति का फैसला करने में कानूनी रूप से सक्षम है कौन है? राष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट है, अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? अविश्वास प्रस्ताव लोकसभा में लाया जाता है। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा लोकसभा, आप फ्रेंड्स याद रखना। नेक्स्ट है, राज्यसभा के सभापति कौन होते हैं? राज्यसभा के सभापति होते हैं उपराष्ट्रपति। कौन होते हैं? उपराष्ट्रपति होते हैं। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे doctor S Radhakrishnan. Option number B इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा डॉक्टर एस राधाकृष्णन भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे। नेक्स्ट है, नए राज्यों के गठन अथवा सीमा में परिवर्तन करने का अधिकार किसको है? नए राज्य के गठन अथवा सीमा के परिवर्तन का अधिकार है संसद को। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा संसद, आप सभी फ्रेंड्स याद रखना। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? भारतीय संविधान की प्रस्तावना से संबंधित अनुच्छेद है अनुच्छेद सत्रह, आर्टिकल सेवनटीन इस क्वेश्चन के लिए option number C right answer होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस तरह से भारतीय नागरिकता प्राप्त की जाती है? फ्रेंड्स, जन्म से, पंजीकरण से, वंशानुगत से भारतीय नागरिकता प्राप्त की जाती है। ऑप्शन नंबर डी से भी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, संसदीय शासन प्रणाली में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति किसके पास होती है? किसके पास होती है? प्रधानमंत्री के पास। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा प्रधानमंत्री। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, यह किस अनुच्छेद में वर्णित है? किसमें अनुच्छेद है? तो दोस्तों याद रखना ये है अनुच्छेद पिचहत्तर में, आर्टिकल 75। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से किस पद का उल्लेख नहीं है? भारतीय संविधान में किस पद का उल्लेख नहीं है? उप प्रधानमंत्री का। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा उप प्रधानमंत्री। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर और पिचहत्तर में किन विषयों पर विचार किया गया है? तो फ्रेंड्स किन पर? तो याद रखना मंत्री परिषद पर। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा मंत्री परिषद। नेक्स्ट है, लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक राज्यसभा को प्राप्त होने के कितने दिनों के भीतर लोकसभा को वापस लौटाना पड़ता है? तो फ्रेंड्स चौदह दिन के अंदर लौटाना पड़ता है। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा फोर्टीन डेज। नेक्स्ट है, सरकारिया आयोग संबंधित है। सरकारिया आयोग किससे संबंधित है? केंद्र राज्य संबंधों से। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा केंद्र राज्य संबंध। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है? किस देश के संविधान से? तो याद रखना दक्षिण अफ्रीका के संविधान से। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा दक्षिण अफ्रीका। नेक्स्ट है, समान न्याय और निःशुल्क विधि सहायता का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद उनतालीस ए। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा अनुच्छेद उनतालीस ए। नेक्स्ट है, मुख्य न्यायाधीश की अनुपस्थिति में राष्ट्रपति किसके समक्ष शपथ लेते हैं? फ्रेंड्स याद रखना आप सभी किसके समक्ष है? सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीश के समक्ष लेते हैं। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीश। नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देश दिया गया है? फ्रेंड्स अनुच्छेद 343 में। ऑप्शन नंबर सी आपका इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है? फ्रेंड्स अनुच्छेद 280 में वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है। Option number B right answer होगा आर्टिकल 280 इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, डोगरी भाषा किस राज्य में बोली जाती है? डोगरी भाषा जम्मू कश्मीर राज्य में बोली जाती है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट है, भारत के संपरीक्षा एवं लेखा प्रणालियों का प्रधान कौन होता है? कौन होता है? भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक भारत की संपरीक्षा एवं लेखा प्रणालियों का प्रधान होता है। Option number C right answer होगा भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। नेक्स्ट है, लोकसभा को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व भी भंग किया जा सकता है। किसके द्वारा? तो फ्रेंड्स याद रखना राष्ट्रपति द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह पर भंग किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारत के संविधान में प्रथम संशोधन अधिनियम कब बना? भारत के संविधान में प्रथम संशोधन अधिनियम कब बना? उन्नीस सौ इक्यावन में। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा 1951। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, ये किस अनुच्छेद में वर्णित है? इसमें है फ्रेंड्स याद रखना अनुच्छेद पिचहत्तर में। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, ये अनुच्छेद पिचहत्तर में वर्णित है। नेक्स्ट है, अविश्वास प्रस्ताव किस दिन मनाया जाता है? कि, किसके द्वारा मनाया जाता है? तो दोस्तों अविश्वास प्रस्ताव लाया जाता है किसके द्वारा? तो याद रखना लोकसभा के द्वारा। Option number A right answer होगा लोकसभा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस संघ शासित क्षेत्र के प्रशासक को प्रशासक कहा जाता है? तो लक्षद्वीप को कहा जाता है दोस्तों, लक्षद्वीप के प्रशासक को प्रशासक कहा जाता है। Option number A right answer होगा लक्षद्वीप। नेक्स्ट है, राज्यसभा के लिए नामित प्रथम फिल्म अभिनेत्री कौन थी? कौन थी friends? Nargis Dutt. Option number A इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा नरगिस दत्त। नेक्स्ट है, राज्यसभा के उपसभापति का निर्वाचन कौन करता है? राज्यसभा के उपसभापति का निर्वाचन है राज्यसभा के सदस्य के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा राज्यसभा का सदस्य। नेक्स्ट है, किसी विधि के प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय से प्राण लेने का अधिकार किसको है? किसको है? राष्ट्रपति को। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? अनुच्छेद 24 बच्चों के शोषण से संबंधित है। आर्टिकल 24 ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां निम्नलिखित में से किस देश की देन है? किस देश की देन है? जर्मनी के वीमर संविधान की। Option number C right answer होगा जर्मनी का वीमर संविधान। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति के चुनाव में विवाद होने पर किसकी सलाह ली जाती है? किसकी सलाह ली जाती है? सर्वोच्च न्यायालय की। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा सर्वोच्च न्यायालय। नेक्स्ट है, लोकसभा में अनुसूचित जाति एवं जनजातियों के लिए सीटों का आरक्षण संविधान के किस अनुच्छेद से उपबंधित है? किसे है? अनुच्छेद 330 से। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा आर्टिकल 330। अगला क्वेश्चन है, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह किस उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह किस उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में है? कोलकाता उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा कोलकाता उच्च न्यायालय के अधिकार में। नेक्स्ट है, विधान परिषद की एक वर्ष में कम से कम कितनी बैठक होनी चाहिए? कितनी होनी चाहिए? दो। छह महीने में एक और साल में दो बैठक अनिवार्य है। Option number B right answer होगा। नेक्स्ट है, किसकी अनुमति के बिना राज्य की विधानसभा में कोई धन विधेयक पेश नहीं किया जा सकता? तो याद रखना, राज्यपाल की अनुमति के बिना राज्य की विधानसभा में कोई धन विधेयक पेश नहीं किया जा सकता है। Option number A right answer होगा राज्यपाल की अनुमति। अगला क्वेश्चन है, दो अवधि के लिए भारत के राष्ट्रपति कौन थे? दो अवधि के लिए भारत के राष्ट्रपति थे doctor Rajendra Prasad. Option number बीस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद दो अवधि के लिए भारत के राष्ट्रपति थे। अगला क्वेश्चन है, संसदीय शासन प्रणाली सर्वप्रथम किस देश में विकसित हुई? किसमें हुई? ब्रिटेन में। Option number A right answer होगा ब्रिटेन। नेक्स्ट है, कितने वर्षों तक लगातार बाहर रहने पर नागरिकता समाप्त हो जाती है? तो दोस्तों सात वर्ष तक देश से बाहर रहने पर नागरिकता खत्म हो जाती है। Option number C right answer होगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार के लिए अधिकतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो दोस्तों ये कोई नियुक्ति के लिए जो है वो कम से कम नियुक्ति के लिए होनी चाहिए पैंतीस वर्ष, ठीक है ना, कम से कम के लिए। ऊपरी सीमा कोई निर्धारित नहीं है, कितनी भी हो सकती है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कोई आयु सीमा नहीं निर्धारित की गई है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में नहीं है? देखिए उर्दू है, नेपाली है, कोंकणी है, लेकिन भोजपुरी भाषा को शामिल नहीं किया गया। आठवीं अनुसूची में दोस्तों कुल 22 भाषाओं को शामिल किया गया है, लेकिन भोजपुरी को शामिल नहीं किया गया है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा को भंग कर सकता है? तो फ्रेंड्स अनुच्छेद पिचासी आर्टिकल 85 के तहत राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकता है। नेक्स्ट है, विधानसभा में सभी निर्णय किस आधार पर लिए गए? तो दोस्तों याद रखना सहमति और समायोजन। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा सहमति और समायोजन। नेक्स्ट है, संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? फ्रेंड्स संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। Option number B right answer होगा राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, दादर एवं नगर हवेली किस उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है? फ्रेंड्स दादर और नगर हवेली मुंबई उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है। Option number C right answer होगा मुंबई उच्च न्यायालय। नेक्स्ट है, प्राकलन समिति में कितने सदस्य होते हैं? प्राकलन समिति में तीस सदस्य होते हैं। Option number C right answer होगा थर्टी। नेक्स्ट है, उन्नीस सौ अड़तीस में किस व्यक्ति ने वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा में गठन की मांग की थी? किसने की थी? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा के गठन की मांग की थी। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा पंडित जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट है, भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया? फ्रेंड्स उन्नीस सौ छप्पन में भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किया गया। Option number C right answer होगा 1956। नेक्स्ट है, भारत के अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? कौन करता है? फ्रेंड्स भारत का राष्ट्रपति अटॉर्नी जनरल या महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। Option number C right answer होगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, चलिएगा नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो याद रखना फ्रेंड्स बारह अनुसूचियां हैं। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, राज्य के शासन का वास्तविक अध्यक्ष कौन होता है? राज्य का शासन का वास्तविक अध्यक्ष कौन होता है? मुख्यमंत्री। Option number B right answer होगा मुख्यमंत्री। नेक्स्ट है, किस वर्ष से भूतपूर्व संसद सदस्यों के लिए पेंशन की व्यवस्था लागू की गई? फ्रेंड्स किस वर्ष से? 1976 में भूतपूर्व संसद सदस्यों के लिए पेंशन की व्यवस्था लागू की गई। Option number C right answer होगा। नेक्स्ट है, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा नगर पालिका विधेयक पारित हुआ? फ्रेंड्स चौहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा नगर पालिका संशोधन पारित किया गया। Option number D right answer होगा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का आप किस प्रकार वर्णन करेंगे? तो फ्रेंड्स ये लिखित संविधान नहीं है। देखिए दोस्तों ये गलत हो जाएगा। बहुत छोटा एवं सुसंस्कृत ये भी गलत होगा और आकार के माध्यम से, लेकिन आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी विश्व के सबसे विस्तृत सुविधाओं में से एक। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा विश्व के सबसे विस्तृत सुविधाओं में से एक। नेक्स्ट है, भारत का संविधान कब लागू हुआ? दोस्तों याद रखना 26 जनवरी 1950 में।
ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारत की आजादी के समय इंग्लैंड में किस पार्टी की सरकार थी? भारत की आजादी के समय इंग्लैंड में लेबर पार्टी की सरकार थी। Option number C right answer होगा, लेबर पार्टी। नेक्स्ट है, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम कितनी उम्र होनी चाहिए? राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए कम से कम आयु सीमा तीस वर्ष होनी चाहिए। Option number B right answer होगा तीस वर्ष। नेक्स्ट है, नीति निर्देशक तत्व किस सुविधा किस संविधान से लिया गया है? तो दोस्तों नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड के संविधान से, किस देश के? आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। Option number D right answer होगा। नेक्स्ट है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णन किया गया है? तो फ्रेंड्स याद रखना, अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन किया गया है। Option number A right answer होगा। नेक्स्ट है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन संविधान के किस भाग में किया गया? फ्रेंड्स नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन संविधान के भाग चार में किया गया। Option number D right answer होगा। नेक्स्ट है, भारत के संविधान में मूल अधिकार किस देश के संविधान से लिए गए? भारत के संविधान में मूल अधिकार है यूएसए के संविधान से। कहां से? यूएसए के संविधान से लिया गया है। Option number A right answer होगा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के पहले स्थायी अध्यक्ष कौन थे? भारतीय संविधान के पहले स्थायी अध्यक्ष थे doctor Rajendra Prasad. Option number C right answer होगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है पहले स्थायी अध्यक्ष थे। आप लोग फ्रेंड्स याद रखना। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति की नियुक्ति के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या है? राष्ट्रपति की नियुक्ति के लिए कम से कम आयु सीमा है पैंतीस वर्ष। Option number C right answer होगा। नेक्स्ट है, राज्यपाल की नियुक्ति के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या है? राज्यपाल की नियुक्ति के लिए सीमा आयु सीमा क्या है? तो याद रखना पैंतीस वर्ष। Option number C right answer होगा थर्टी फाइव ईयर्स। नेक्स्ट है, संविधान की आठवीं अनुसूची में कुल कितनी भाषाओं को शामिल किया गया है? संविधान की आठवीं अनुसूची में कुल बाईस भाषाओं को शामिल किया गया है। Option number A right answer होगा ट्वेंटी टू। नेक्स्ट है, भारत का राष्ट्रपति किस प्रकार के आपातकाल की उद्घोषणा कर सकता है? फ्रेंड्स याद रखना आप सभी, राष्ट्रीय आपातकाल, राज्य संवैधानिक आपातकाल, वित्तीय आपातकाल, इन सभी को भारत के राष्ट्रपति के द्वारा उद्घोषणा की जा सकती है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सभी। तो दोस्तों इसी के साथ आपके क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। आई होप फ्रेंड्स आज के क्वेश्चन आपके लिए हेल्पफुल रहे होंगे। तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे, जिनका भी एग्जाम है, आगे एग्जाम होना है, सभी के साथ में इस वीडियो को शेयर कर देना, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सभी के साथ में इसको शेयर करना है। अगर आप लोग हमारे चैनल Career Point पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, जिससे आपको सभी नोटिफिकेशन मिलता रहे। और जिन्होंने telegram चैनल ज्वाइन किया, telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, telegram चैनल को ज्वाइन जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।